नमस्कार प्रिय मित्रों, आज मैं आपको बताऊंगा प्रातःकाल जब आप सो करके जगते हैं तो सबसे पहले आपको कौन से तीन कार्य करने चाहिए जिनके करने से आपका पूरा दिन बेहतर जाएगा, आपके दिन में सारे काम बनेंगे और आपका मूड फ्रेश होगा। यहाँ तक कि देवताओं की शक्तियाँ भी आपका साथ देंगी। जब आप सो करके उठें तो आंख खुलते ही सबसे पहले आप भगवान के किसी नाम का उच्चारण करें। हे राम, हे श्याम, हे कृष्ण, हे दामोदर, ओम नमः शिवाय, हे माँ पार्वती, जो भी आपको रुचिकर हो, जिस देवता में आपकी आस्था हो, जिस देवता का आप साधना करते हैं, उस देवता के नाम का उच्चारण आप सबसे पहले, जैसे ही आपकी आंख खुले तो सबसे पहले भगवान नाम का उच्चारण करें। नंबर दो, कर दर्शन। दोस्तों, प्रातःकाल सोकर जगने के बाद हमारे धर्मशास्त्रों में कर दर्शन का विधान है। विस्तार पूर्वक आपको बताऊंगा, लेकिन इससे पहले मैं बात को आगे बढ़ाऊं, मैं आपको बता दूं, यदि आप ज्योतिष के द्वारा अपनी समस्त प्रकार की समस्याओं का समाधान चाहते हैं या बहुत अच्छी श्रेणी के गवर्नमेंट लैब सर्टिफाइड राशि रत्न खरीदना चाहते हैं तो हमारे यहाँ से सभी प्रकार के रत्नों की अंगूठियाँ बनाकर सिद्ध पूजा पाठ करके देश विदेश में भेजी जाती है। तो चलिए विषय में आगे बढ़ते हैं। दोस्तों, आप दोनों हथेलियों को ऐसे मल करके और उनको ऐसे देखें। सबसे पहले उंगलियों के अग्रभाग में आपको मंत्र बोलना है, कराग्रे वसते लक्ष्मी, कर मध्य सरस्वती, कर मूले स्थितो ब्रह्मा, प्रभाते कर दर्शनम। अर्थात कर के अग्रभाग में उंगलियों के यहाँ पर लास्ट में देवी लक्ष्मी का निवास है। करा कर मध्य सरस्वती, हथेलियों के मध्य में सरस्वती और मूल में यहाँ पर ब्रह्मा जी का निवास है। प्रभाते कर दर्शनम, इसलिए प्रातःकाल व्यक्ति को अपने दोनों हाथों का दर्शन करना चाहिए। उसके बाद में आप अपना दायां पैर भूमि पर रखें। दोस्तों, जो व्यक्ति सूर्योदय के बाद उठते हैं उनका भाग्य सो जाता है, और जो व्यक्ति सूर्य को जगाते हैं, सूर्योदय होने से पहले सैया का त्याग कर देते हैं, उनका भाग्य हमेशा के लिए जाग जाता है, चमक उठता है। तो इसका हमेशा ध्यान रखें, सूर्योदय से पहले ही आप निद्रा का परित्याग कर दें। उठते के साथ ही अपने घर के खिड़की दरवाजे खोल दें ताकि बाहर की शुद्ध रोशनी आपके घर में आ सके और घर की जो नेगेटिव वाइब्रेशंस है, घर की जो नकारात्मक किरणें हैं, उनका सूर्य भगवान की किरणों से विनाश हो सके।
तो सबसे पहले आप भगवान नाम का उच्चारण करें, फिर कर दर्शन करें और उसके बाद में दायां पैर पृथ्वी पर रखकर तब अपने अन्य कार्य करें। दोस्तों, खास ध्यान रखें कि आप, आपका जो पूजा पाठ है, स्नान आदि के बाद जो दैनिक दिनचर्या है, अपनी पूजा पाठ, मंत्र जाप, साधना करने के उपरांत ही आप अन्य कार्य करें, क्योंकि जो लोग अपनी दैनिक साधना, पूजा पाठ, मंत्र जाप आदि छोड़ करके दूसरे ज़रूरी कामों में लग जाते हैं, उनके पूरा दिन काम बिगड़ते रहते हैं और पूरा दिन टेंशन का, तनाव का सामना करना पड़ता है। हमेशा प्रातःकाल स्नान आदि के पश्चात नहा धोकर साफ सुथरे कपड़े पहने। कपड़े बहुत कीमती ना हो, कपड़े नए ना हो, लेकिन धुले हुए कपड़े आप प्रातःकाल पहने और अपनी दैनिक दिनचर्या पूर्ण करके हल्का फुल्का नाश्ता लेकर के उसके बाद ही अन्य काम पर जाएं। तो दोस्तों, बहुत छोटी सी जानकारी थी, लेकिन जानकारी बहुत काम की है और मैं कामना करता हूँ आज की वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब my channel. मिलते रहेंगे ऐसी ही जानकारियों के साथ भविष्य में भी, वो भी मुस्कुराते हुए। तब तक के लिए नमस्कार।